वेल्कम टू मैं चैनल मुमिता कुमार दोस्तो कुछ दिन पहले मैंने में नाइका से कुछ ओडर किया था अभी वो डेलिवर हो गया है तो आए उसको अन्बॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं उसमें क्या है दोस्तो ये है साड़ा पार्सिल तो आएदे आपके सामने मैं इसको अन्बॉक्सिंग करते हूँ और देखते हूँ इसके अंदर क्या है दोस्तों जो पहला वाला बॉक्स मैं अन्बॉक्सिंग करूंगी वो नाइका से है और यह गिफ्ट मिला है मुझे मेरी बेटी से नाइका से वो कुछ ओडर की थी मेरे लिए तो आए इसको अन्बॉक्सिंग करती हूं और देखती हूं इसके अंदर क्या है यह गिफ्ट मैं बहुत एक्साइटेट हूं इसमें क्या है मैं एक्सलों मैं कान किरो तहुता है औल्पक्स भाइटें ताफते ताफते एक्स्ट मैं नजुम् मैं बाती य्टल बावस्ट की येद tired ऑफम है ये जुत मेधन जारों बारों गले को बाते हैं इस बारों गले किसे लारों अँ़ हैं यह है यह है यह है लेकमे 925 का CC क्रीम यह बेज शेड में मैं बेज शेड काई CC क्रीम यूज़ करती हूं यह मेरी परसूट करता है यह 925 CC क्रीम पूरा अल ओवर कवरेज डे टुडे के लिए बहुत ही अच्छा है मैंने यूज़ किया है यह यह बहुत ही एफेक्टिव है अच्छा कवरेज भी देता है यह 30 ग्राम का है और इसका जो MRP है वो है 349 जो मुझे 279 में मिला है निक्स्ट यह है मेबिलीन का हाइपर कर्ल मस्कारा यह जेड प्लैक में है यह मैंने जो लिया है यह वाटर्प्रूफ नहीं लिया है थोड़ा प्राई हो जाता है कि उस दिन के बाद लगाना मुश्किल हो जाता है तो मैंने यह ऐसे वाटर बेस्ट लिया है इसका जो MRP है 399 और यह भी मुझे 279 में मिला है जो नेक्स्ट प्रोड़क्ट है वो है लैक में आइकॉनिक यह आई-लाइनर है जोती छोटा पैकेट है इसका जो MRP है वो है 250 और यह मुझे इसमें कुछ डिस्काउंट मिला नहीं है यह मुझे 250 में ही मिला है प्लैक कलर का है यह बहुत ही अर्थिन ब्रश है तो इसको मैं अपलाई करने के बाद ही बता पाऊंगी इसका रिव्यू आई-टिंक मैं इसको मैं आई को पर मैं लगाने के बाद ही मैं बता पाऊंगी एक्च्वल रिव्यू तो आई अभी देखते हूं निक्स प्रड़क्ट यह है नाइक का लिप्स्टिक यह भी बहुत ही छोटा पैक है इसका इसका जो MRP है इसका 1.8 ग्राम कहा है और इसमें इसमें MRP लिखा हुआ नहीं है इसका मनुफेक्टिंडेट मार्स 2021 और इसमें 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 कहीं पर भी MRP लिखा हुआ नहीं है और बहुत ही छोटा पैक है इसके पहले मैंने जो लिया था नाइका का यह से शेड वाला डाइना डाइना शेड है यह मैंने लिया था वो थोड़ा से बड़ा था थोड़ा से बड़ा इसका जो प्राइस है वो है 191 लेकिन बॉक्स में कहीं पर भी MRP मेंचन नहीं है तो आइधिंक और इसका साइज भी बहुत ही छोटा है 199 I don't know उसे साफ से I think justify नहीं है तो मैं इसको और डिटर करने वाली हूँ हां लेकिन इसका शेड जो है डाइना शेड यह बहुत ही अच्छा है मैंने पहले भी इसको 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 किया है शेड बहुत ही अच्छा शेड है और अब वेस्टन वैर पहनो या फिर इंडियन वैर पहनो यह किसी के साथ भी डेली वैर के लिए आप यह वाला शेड आप ले सकते हो बहुत प्यारा शेड है लेकिन जस्ट फॉर वांटीटी यह 191 इसके लिए I think अ जस्ट वाई नहीं है और सबसे बरी बाद जो है इसमें कहीं पर भी MRP मेंचन नहीं है नेक्स्ट जो है वह है यह रोटस का वाइट ग्लो नाइट क्रीम में है यह है यहाला मैंने इसके पहले भी यूज़ किया है अब बहुत स्कीन एक अच्छा सा ग्लो आता है स्कीन आप देख सकते इसका एफेक्ट विदिन आटू-3 डेज आप यूज़ करोगे तो इसका पेफेक्ट देश सकते हो अपने स्कीन पे बहुत ही ग्लो करेगा एक लाइफली बहुत ही स्कीन एक हेल्दी लुक्स आता इसमें यह मैंने यूज़ किया है और सच्छी में य अफेक्टिव है तो आप इसको ट्राइ कर सकते हैं यह है 60 ग्राम का लोटस का नाइट क्रीम इसका जो एमर्पी है वो है 425 और यह लिया है 298 तो अच्छा रिस्काउन मिला है इसमें दोस्तो आप इसको यूज़ कर सकते हो क्योंकि मैंने खुल इसको एपलाई किया है मैंने यूज़ किया है और यह सच्छी में बहुत ही अच्छा प्रोड़क्ट है तो यह है नाइका से मेरा पर्सेट मेरे लिए विचो मेरे बेटी ने मुझे गिव्ट की है तो आए अभी मैं नेक्स पैकेट खोलती हूँ यह मैंने मिंत्रा से मंगवाई हूँ यह है यह है मास्क जो कॉटन का है 100% कॉटन का है प्रीमियम फेब्रिक से बनाया हूँ हुआ है थोड़ा वाइट फेस कवरेज है इसका और बहुत ही इजी टू मेंटेनेंस है वाशेबल है प्रीदिबल है और यह स्टेडिलाइस किया गया है सबसे अच्छी बात है कि इसको एजस्ट करने के लिए और यह कान में पहनना नहीं होगा यह पीछे आप एजस्टेबल स्ट्रिप दिया हुआ है आप इसको एजस्ट कर सकते हो और यह फोल लेयर का फ्यूस्ट मिल ब्लोन इसका लेयर है शिक्स लेयर प्रोटेक्शन है इसका प्रीमियम फेब्रीक है और हनेड़ परसें कॉटन है और यह सबसे अच्छी बात है कि यह आयसो साटिफाइड है यह मेड इन इंडिया के है इसमें जो है एक दो तीन चार पांच पांच मास्क है और यह मिल्द्रा में मुझे मिला है 551 में तो आए इसको मैं खोलती हूं और दिखाती हूं मैं जोना चाहिं प्रोड़क्ट है तो पहले मैं देख रहे हूं है तो मैं आप लोग को अच्छी तरफ से इसका रिव्यू दे सकते हो क्योंकि यह नॉन डिवन मतलब नउन डिविवल है ता पिसको रिटर नहीं कर सकते हो और हाईजेनिक विजन यह मैं देख लेती हूं यह अच्छी बात है कि यह नोज को पुरा कवर करेगा और यह चीन को तो यह I think बच्छे के लिए भी साइस ठीक रहेगा और हम लोग के आप तो देख सकते हो कि मेरे उपर भी यह साइस बिल्कुल जा यह मास्क बहुत ही अच्छा है और कलर भी बहुत ही प्यारा कलर है इसमें दो एजस्टेबल स्ट्रीप दिया गया है एक सकाई ब्लू कलर के उपर है एक बेवी पिंक में है और यह भी ब्लू कलर का और एक शेड है यह वाइट कलर में है और यह थोड़ा डार कलर में ब्लैक और ग्रेय की उपर थोड़ा सा प्रिंटेट टाइप का है और इसके साथ इसका इंस्ट्रेक्शन भी इसमें दिया है और इसके साथ दो सैनेटाइजर का पाउज भी दिया है काम में आजाएगा भी कपड़ा भी एक्तम हंडेट परसेंट कॉटन का और बहुत ही सची में बहुत ही प्रीम्यम कॉटन है इसका और एक्तम फिटिंग्स का है मतलब कहीं से भी कहीं से भी इसमें मतलब कुछ गैप नहीं है यह इसमें कहीं पे भी गैप नहीं है तो फिटिंग्स इसका बहुत ही परफेक्ट है अच्छा है तो मेरी साब से 551 इस प्रोड़क्ट के लिए ठीक है हम लोग पेक कर सकते हैं इसके लिए क्योंकि यह क्वालिटी प्रोड़क्ट है आए अभी नेक्स प्रोड़क्ट हो इसके यह मैंने मेरी बेटी के लिए शॉप्स में मंगवाई थी में फ्लिपकर्ट से आए उसमें अन्पैक करते हूं अधी मैंने तीन शॉप्स मैंने मंगवाया था फ्लिपकर्ट से यह एक दो और तीन यह तीन इसका प्राइस लिया है सिक्स ट्वेंटी एट तो उसे साब से एक एक का अपका टू जिरो नाइन तू जिरो नाइन में यह शॉप्स मुझे मिला है तो आयो देखनों यह स्टाइल वानकर प्रिंटेट शॉप्स है यह एक आयो चाहिए यह ब्लैक क्रवच के उपर प्रिंटेट शॉप्स यह 100% cotton में है इसमें डोडी भी है इन साइस में लिया है तो डिली वेर के लिए यह शौट्स अच्छा है बहुत दी कमफटबिल है मैं और बाकी दो भी मैं देख लेती हूँ यह नेवी ब्लू के उपर है यह नेवी ब्लू में है यह शौट्स यह भी सेम अपका स्टाइल अलों का है से यह ने भी ब्लू के उपर वाइट स्टार प्रिंटेड है और यह मैंने लिया है यह भी इन साइस का यह भी 100% cotton में है और तीसरा वाला है वह है पिंग कलर में यह पिंग कलर क्यूबर ब्राउं प्राउं प्राउं प्रिंटेड है यह भी 100% cotton में है और इसका साइस भी एल साइस का है और सेंब रैंड का है तो मेरे ख्याल से फॉर डेली परपस फॉर डेली यूस यह शौर्स अच्छा है 209 में आइधिंक चीप है तो आप लोग इसको भी ट्राइ कर सकते हो मेरे हिसाब से और फ्ली कट में यह अच्छा दिन मिला है मुझे तो दोस्तों आज का जितना भी मैंने प्रोड़क्ट दिखाया उसका लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगी तो आप सिधा वहां पर जाके आप लिंक में क्लिक करके अपर्चेस कर सकते हो तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं मेरे न झाल